नमस्कार, मैं महेश शर्मा एक बार फिर लेकर आया हूं जनता की आवाज़। और जनता की आवाज़ में इस बार का मुद्दा है किसके सिर होगा ताज। सात दिसंबर को पूरे rajasthan की एक सौ निन्यानवे विधानसभा सीटों पर मतदान हुआ। मतदान 74.09 परसेंट हुआ, जो पिछली बार की अपेक्षा 1.52 परसेंट कम था। तो अब सबके मन में ये सवाल कि आखिर rajasthan में कौन बनाएगा सरकार, कौन होगा मुख्यमंत्री।
में पूरे प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को अपार समर्थन मिला है।
आप तो हनुमान जी की बात कर रहे थे, कहाँ बात करी आपने युवाओं की?
देखिए, हनुमान जी तो हमारे आराध्य देव है, उनकी बात तो हमें करनी है, इसमें कोई शक नहीं है।
आप तो हनुमान जी की बात कर रहे थे। अरे और जाति बताएंगे आप, आप जाति बताएंगे?
हमारे आराध्य देव में हमें विश्वास है।
अरे ये
आप लोग ये कहते हैं कि नहीं, क्योंकि परसेंटेज इसलिए कम हुआ क्योंकि वो एंटी गवर्नमेंट है।
सर, मैं आपकी बात समझ गया हूँ। अ, सर आप इनसे पूछिए, अगर इन्होंने इतना ही जनता के लिए काम किया है तो फिर ये राम मंदिर हनुमान जी बीच में क्यों लेके आते हैं? और आपको मैं बताना चाह रहा हूँ, जो ग्यारह तारीख को रिजल्ट आएंगे ना, हम आदरणीय राहुल गांधी जी, अशोक गहलोत जी और सचिन पायलट जी के नेतृत्व में, नेतृत्व में हम चुना जीतेंगे सरकार और हम सरकार बनाएंगे ग्यारह तारीख को, आप ये देख लीजिएगा।
और राहुल गांधी जी को मुख्यमंत्री बनाओगे क्या?
हम, हम कुछ भी करें, आपको उससे क्या दिक्कत?
योगी जी ने जहाँ जहाँ सभाएं की, उद्देश्य ध्रुवीकरण का था, जहाँ पर ज़्यादा मुस्लिम वोट था, ये माना गया। एक ऑब्जर्वेशन ये था कि जहाँ मुस्लिम वोट ज़्यादा थे, जहाँ राजपूत वोट ज़्यादा थे, वहाँ पर योगी जी की सभाएं हुई। सैयद साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगा, क्या ऐसा हो पाया?
प्रदेश के अंदर पिछले चार साढ़े चार सालों में जो माहौल बनाया गया, घृणा का, नफरत का, और छोटे-छोटे उद्योग ख़त्म कर दिए गए जीएसटी के नाम पर। इसके अलावा नोटबंदी करके तमाम गरीबों को, सबको बिल्कुल सड़क पर ला दिया गया। ये सारी जो राजनीति रही है, जो कि एक विचारधारा की राजनीति है, जिनका गाय गोबर और इसके मोहल्लों के और शहरों के नाम बदलने से ज़्यादा इन्होंने कुछ नहीं किया है, और उसी को इन्होंने यहाँ पर इस्तेमाल करने की कोशिश की। योगी आदित्यनाथ जी को यहाँ बुलाया गया ख़ास तौर से ध्रुवीकरण के लिए, जिसका नतीजा जनता ने बिल्कुल नकार दिया। आप हनुमान जी को दलित बता देते हैं, कभी आप वहाँ जाते हैं देश उन्हों के अंदर, वहाँ पर हनुमान जी को आप आदिवासी बता देते हैं। सवाल यह है कि क्या अब भगवान के भरोसे बीजेपी चलेगी? क्या विकास के भरोसे नहीं चल सकती? जब इनको पूरा वक्त दिया गया, मोदी जी भी सरकार थी, यहाँ rajasthan में बीजेपी की सरकार थी, क्यों दोनों में तालमेल नहीं बैठा? क्यों विकास नहीं हुआ? क्या अंदर की राजनीति थी? क्यों आप पसंद नहीं करते वसुंधरा जी को? तो ये सारी चीज़ें सामने आई हैं, ये जनता समझी है अच्छी तरह से, और ज-, rajasthan की जनता बेवकूफ़ नहीं है।
निश्चित रूप से संगीता जी, एक प्रश्न मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि राहुल गांधी ने भी अपने चुनाव अभियान की शुरुआत पुष्कर से की, ब्रह्मा मंदिर गए, दरगाह में जियारत की, इसके बावजूद वहाँ के जो दोनों जगह है पुष्कर और अजमेर, दोनों विधानसभा सीटों पर मतदान प्रतिशत कम हुआ।
भगवान श्री राम जिनको हम कहते हैं कि मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम, लेकिन मर्यादा जो शब्द है वो भारतीय जनता पार्टी ने इस मर्यादा शब्द को तार तार कर दिया, क्योंकि मर्यादा इनमें कहीं दिखाई नहीं देती। भारतीय संस्कृति में जहाँ मर्यादा होनी चाहिए उस मर्यादा को छिन्न भिन्न करने का काम भारतीय जनता पार्टी ने किया। वाले हैं।
हेम जी, आप क्या कहना चाहेंगे?
धैर्य रखें, पेटियां खुलने के बाद ईवीएम पर आरोप नहीं लगाएं, वरना देश की जनता आपको माफ नहीं करे।
बीजेपी के पदाधिकारी वोट करने नहीं गए, आम जनता ने वोट किया है। जो वोट रुके हैं वो बीजेपी के पदाधिकारी थे, तो वोट इसलिए कम पड़ा है।
क्या क्या आप मानते हैं कि लोग मतदान करने नहीं निकले होंगे सर साहब?
क्योंकि एग्जिट पोल भी ये अब आ चुके हैं, चाहे मतदान कम रहा हो, लेकिन हमेशा ये भी माना जाता है कि जब मतदान का प्रतिशत कम रहता है तो फ़ायदा कांग्रेस को होता है। तो ये हम फ़ायदा कांग्रेस को देते हैं कि ये कांग्रेस को फ़ायदा हुआ होगा, लेकिन हमें अपेक्षाएं हैं युवा एनर्जी से और अनुभव से, यानी सचिन पायलट से और अशोक गहलोत से, कि वो खासकर जो दलित और मुस्लिम में जो भय का माहौल है और जो घृणा का माहौल बनाया गया है साढ़े चार साल में, ये एक चैलेंज होगा कि वो किस तरह इसको पूरा करते हैं।
अगर आपको विश्वास है, उन पर भरोसा है, तो फिर tonk में वोटिंग परसेंटेज कम क्यों रखा आप लोगों ने?
जो
आपके तो वहाँ ज़्यादा है,
नहीं नहीं, हमारे यहाँ 72 प्लस गया है, 72 प्लस गया है tonk के अंदर।
पहले से कम है, एक परसेंट कम है।
नहीं नहीं, एक प्रतिशत कम रहा होगा। जो आसपास के गांव में वो जो बात कह रहे हैं सर कि वो नाराज़गी की वजह से लोग नहीं निकले, और ख़ासकर जो इसका भी असर पड़ा है कि फ्राइडे था, तो चूँकि मुस्लिम महिलाएं जुमे के दिन थोड़ा सा कम बाहर निकलती है, तो उसके अंदर हालांकि।
क्या जितेंद्र भाई आप इस बात से सहमत हैं?